आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारे पास एक सवाल है जहाँ पे बोला गया है कि the upper and lower fixed points of a faulty thermometer are 5 degree Celsius and 105 degree Celsius. मतलब बोल रहा है हमारे पास एक thermometer है जो कि फॉल्टी है, तो उसका जो लोअर temperature है लोएस्ट वो कितना है? 5 डिग्री सेल्सियस, और जो अपर जो है वो है कितना? 105 डिग्री सेल्सियस। और ये हम जानते हैं कि जो thermometer है हमारा ये क्या है? फॉल्टी है। तो बोल रहा है कि if the thermometer reads 25 degree Celsius what is the actual temperature. मतलब हमको बोला गया है कि अगर thermometer 25 डिग्री सेल्सियस रीड कर रहा है तो एक्चुअल temperature हमारा क्या होगा। तो जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पे कि अगर हमारा 5 डिग्री सेल्सियस है लोअर और अपर कितना है हमारा 105 डिग्री सेल्सियस, यानी कि जो एक्चुअल temperature है इसका एक्चुअल में कितना है, ये एक्चुअल में ये 0 डिग्री सेल्सियस को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये एक्चुअली में 100 डिग्री सेल्सियस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये हम जानते हैं। तो हम कह सकते हैं कि अगर हम ध्यान से देखें तो जो एक्चुअल temperature है उससे क्या 5 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा शो कर रहा है ये फॉल्टी thermometer. 0 को 5 शो कर रहा है, 100 को 105 शो कर रहा है। तो अगर 25 शो कर रहा है ये फॉल्टी thermometer तो एक्चुअल temperature कितना होगा? 25 minus 5, 20 degree Celsius. So this is the actual temperature. तो यह है इस क्वेश्चन का आंसर।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।